Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. यहाँ पर अगर हम देखते हैं अपडेट्स में कि NTSE stage 2 का पेपर आज हम सॉल्व करेंगे। NTSE stage 2 में जो अभी कुछ दिनों पहले ही पेपर हुआ है और जिसका रिज़ल्ट अभी डिक्लेयर हुआ है, उसी पेपर की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। मैं आपके लिए लिख भी देता हूँ कि हम आज NTSE stage 2 के Biology सेक्शन का पेपर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। जल्दी से, जैसे फाइनल पेपर में होता है कि 13 क्वेश्चन है तो करीब करीब 13 मिनट में ही हम कोशिश करेंगे। Plasma membrane form the PM मतलब यहाँ पे प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, form the boundary of lung cells, बिल्कुल हर सेल की बाउंड्री फॉर्म करता है। तो नॉर्मल सेल के हिसाब से आपको बात करनी है कि plasma membrane is semi permeable. तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि सिलेक्टिवली परमेबल शब्द जो है वो ज़्यादा कॉमनली इस्तेमाल किया जाता है, ना कि सेमी परमेबल। तो ये स्टेटमेंट गलत हो गई। Water moves across the plasma membrane by osmosis, सही बात है। O2 and CO2 can cross the plasma membrane by diffusion, ठीक बात है। Sodium potassium ions can pass the plasma membrane by diffusion. अब ये बिल्कुल मतलब इसमें ऑप्शन हो जाता है कि ये फैसिलिटेड डिफ्यूजन मान रहा है नहीं मान रहा है, लेकिन बी और सी तो पक्का सही है। तो बी और सी के साथ ये दो ऑप्शंस बचते हैं हमारे पास। अब इसमें या तो ए बी सी डी चारों ही हम सही मान लेते, लेकिन हमने ए को पहले ही गलत कह दिया है, तो हमारे पास जो ऑप्शन बचता है वो सिर्फ एक ही बचता है, B C and D option इस क्वेश्चन के आंसर के तौर पे हमारे पास रहेगा। अगला क्वेश्चन है कि eukaryotic cell contain several membrane bound sub cellular structures called as organelles. The vacuole is one such organelle जो कि प्लांट और एनिमल दोनों में होता है। तो वैक्यूल कंटेन सेल सैप, ये बात ठीक है। उसके बाद कहा गया प्रोवाइड टर्जिडिटी, ठीक है। प्लांट सेल जो है होते हैं वैक्यूल, वो छोटे होते हैं एनिमल सेल से, ये बात बिल्कुल गलत है, ये वाली इक्वेशन ठीक नहीं है। वैक्यूल्स की तीसरी स्टेटमेंट भी सही है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा A B and D. What is the reason for cardiac muscle not not fatigue होने का तो एक ही कारण होगा कि आपके पास एनर्जी बहुत ज़्यादा है, तो large number of mitochondria. Simple question का आंसर था, टाइम बच जाता हमारा। Grafting is possible in dicot, क्योंकि वहां पर एक डिफरेंस होता है जो हम सबने पढ़ा ही होता है कि उसके पास वेस्कुलर कैम्बियम होता है जो कि ओपन होता है। तो अगर हम इस बात को याद रखें तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन जो है ओपन वेस्कुलर बंडल्स वाला करेक्ट होगा, क्योंकि इसी से सेकेंडरी जाइलम या सेकेंडरी फ्लोएम बनेंगे। Parenchyma, collenchyma and sclerenchyma are kind of simple permanent tissue. तो कोलेनकाइमा के लिए क्या बात सही है? डेड सेल से नहीं बना होता, डेड सेल से सिर्फ और सिर्फ कौन बना होता है? स्क्लेरेनकाइमा बना होता है।
और लिग्निन भी स्क्लेरेन्काइमा में होता है। बाकी बी और सी दोनों ऑप्शन सही हैं तो सेकंड आंसर हो जाएगा। Tree of genus Pinus are placed in higher group as termed of Marsilea, क्योंकि मार्सिलिया जो है वो एक टेरिडोफाइट है, जबकि पाइनस जो जीनस है वो एक जिम्नोस्पर्म है। तो क्या फ़र्क होता है भाई इनमें कि जिम्नोस्पर्म के पास सीड होता है, हम सब जानते हैं। बाकी तो first third fourth, fourth flower तो जिम्नोस्पर्म के पास भी नहीं है, वो तो एंजियोस्पर्म के पास है। तो आंसर हो जाएगा second. Earth has diversity of animals. अब इसमें ये बताना था कि कॉलम ए में एनिमल दिया गया, कॉलम बी में करेक्टरिस्टिक फीचर और कॉलम सी में आइडेंटिफिकेशन। अब जो आंसर की में था कोई भी आंसर मैच नहीं कर रहा था, इसलिए फाइनल आंसर की में आपने देखा होगा कि सभी बच्चों को इसका उत्तर बोनस के तौर पे दिया गया था। लेकिन अगर हमें आंसर करना होता तो हम फेरेटिमा को मैच करते कैल्सीफेरस ग्लैंड से और क्लोरोगन सेल से, यानी कि ए के साथ डी और टू, इस बात से हमें कोई प्रॉब्लम नहीं थी। तो ए डी टू कहाँ दिया गया है, ये दिया गया है। मान लीजिए हम इसी ऑप्शन को लेकर आगे बढ़ते हैं तो आगे क्या होता देखो, अगला आपको उसने दिया था कि पैलेमोन क्या होता है। तो अगर हम पैलेमोन के हिसाब से सोचते तो बी ए थ्री होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे सी लिख दिया उसने। यहाँ पर सी की जगह क्या होना चाहिए था, ए, यानी कि पैलेमोन में बुक गिल्स और ग्रीन ग्लैंड होनी चाहिए थी। फिर सी सी वन होना चाहिए था, यहाँ पर सी सी वन होना चाहिए था, यानी कि पैलेमिनस में बुक लंग्स और कोएक्सियल ग्लैंड। तो बचा पेरीप्लांटा, वो अपने आप ही मार्क हो जाता कि डी बी फोर होता कि भाई पेरीप्लांटा में कोलेटेरल ग्लैंड और यूरिकोज, यूनिकोज नहीं यूरिकोज ग्लैंड्स होती वहाँ पर, लेकिन ये अब ऑप्शन में नहीं दिया तो उन्होंने सबको बराबर नंबर मिले इसमें। What will happen to cell wall of cyanobacteria अगर उसे प्योरीफाइड वाटर में रखेंगे तो, तो जो बैक्टीरिया होता है साइनोबैक्टीरिया जिसको हम कहते हैं, उसकी सेल वॉल किस चीज़ की बनी होती है, उसकी सेल वॉल पेप्टिडोग्लाइकन की बनी होती है, जिसके कारण वो काफ़ी स्ट्रॉन्गर होती हैं। तो वो स्वेल तो कर जाती हैं प्योरीफाइड वाटर में नॉर्मल सेल की तरह, बट बर्स्ट नहीं करती। हंटिंगटन डिजीज़ एक ऑटोसोमल डिसऑर्डर है, तो आपको इसमें बताना है कि इसका और इसका जीनोटाइप क्या होगा, टू थ्री और टू फोर। देखो ये क्रॉस है, इसको अगर आप क्रॉस कराएंगे तो बहुत सिंपल सा क्रॉस निकल कर आएगा इससे, H capital H H H H capital H small H small H. ये जब भी होगा तो नॉर्मल इंडिविजुअल होगा, और ये दूसरे वाले दो होंगे तो इंडिविजुअल अफेक्टेड होगा। तो ये अफेक्टेड है सर्कल वाला, तो अफेक्टेड वाले का होगा एच स्मॉल एच, ये नॉर्मल है तो इसका होगा स्मॉल एच स्मॉल एच, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन जो है वो हमारा ठीक है। टॉल प्लांट को हाइब्रिडाइज किया with dwarf plant with wrinkled seed. अगर इस क्वेश्चन को हम सोचें तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, कोई ज़्यादा मुश्किल सवाल नहीं है। इसमें उसने कहा कि अगर आपने अगर इसको नीचे भी सॉल्व कर लेते हैं हम, थोड़ा स्पेस ज़्यादा है हमारे पास नीचे, कि capital T capital T capital R capital R को क्रॉस किया small T small T small R small R से, टॉल राउंड को ड्वार्फ रिंकल्ड से। तो एफ वन जनरेशन तो बहुत सिंपल है कि ये बनेगी T small T R small R, जिसमें कि सबके सब क्या बनेंगे, टॉल एंड राउंड। सबके सब क्या बनेंगे बेटा, टॉल एंड राउंड। अब इसने इसको कहा कि इसको आप क्रॉस कर दीजिए विद समथिंग जो कि टॉल और रिंकल्ड हो, यानी कि इसका क्रॉस जो इसका एफ वन बना इसको आपने क्रॉस कराना है with capital T capital T small R small R, जो सेकंड केस उन्होंने दिया। इस केस में जो सोल्यूशन निकलेगा वो देखो कैसे निकलेगा कि इसका तो हमेशा एक ही जीनोटाइप होगा टी स्मॉल आर, तो उसको तो यहाँ लिख दोगे आप, और दूसरा जो होगा क्रॉस करने के लिए उसके ऑप्शंस हो सकते हैं T capital R, T small R, small T capital R और स्मॉल टी स्मॉल आर। इसका जब सोल्यूशन निकालोगे तो पहले वाले को क्रॉस करोगे तो कैपिटल टी कैपिटल टी और स्मॉल आर, दूसरे वाले को करोगे तो टी टी आर आर, तीसरे वाले को करोगे तो T small T R small R और चौथे वाले को करोगे तो T small T R small R small R. तो रिंकल्ड जो है दो केसेस में बनेगा, इसमें सेकंड और फोर्थ में रिंकल्ड सीड बनेंगे, यानी कि आंसर हो जाएगा कि 50% प्रोजनी जो है उसमें रिंकल्ड सीड बनेंगे। तो इसमें जो ऑप्शन था इस हिसाब का वो एक ही ऑप्शन था, that is option number 3। Carbon dioxide absent हो जाएगी तो सिंपल सी बात है क्या नहीं होगी, फोटोसिंथेसिस नहीं होगी, और फोटोसिंथेसिस नहीं होगी तो automatically earth will be devoid of life. अब ये क्वेश्चन दे दिया और उसने कहा कि 1000 किलो कैलोरी सनलाइट है, तो इसमें आपको पता होना चाहिए कि इसमें से 1% ही फोटोसिंथेसिस के लिए या फोटोसिंथेटिक एक्टिव रेडिएशन है। तो 1 लाख में से अगर 1% ही है तो देखो 1% ऑफ 1 लाख, तो दो जीरो कट जाएंगी, वैल्यू आ जाएगी 3, राइट, वैल्यू आ जाएगी 1000 किलो कैलोरी जो कि प्लांट के पास होगी, प्रोड्यूसर के पास। इसमें से 10% कट जाएगा तो यहाँ 100 आ जाएगा, इसमें से कट जाएगा तो यहाँ 10 और यहाँ पहुँचेगा 1, तो इसका आंसर होगा 1 किलो कैलोरी। लास्ट क्वेश्चन है कि pollen grain of fruiting plant species are deposited on female flower by pollinator, लेकिन फर्टिलाइजेशन नहीं हुई। तो फर्टिलाइजेशन नहीं हुई तो सिंपल बात है कि डज नॉट गेट फर्टिलाइज्ड का मतलब है ना तो सीड बनेगी ना ही फ्रूट, तो fruit will not be formed वाला ऑप्शन सही रहेगा। तो इसी के साथ NTSE stage 2 का मैंने आपको ये बता दिया इस साल का 2021 का पेपर का सोल्यूशन Biology सेक्शन का। अगर कोई और स्टेज 1 का किसी के पास paper I try to search मुझे नहीं मिला है तो वो ज़रूर बता दें, और प्रीवियस ईयर NTSE के कट ऑफ देखने के लिए भी आप प्लेलिस्ट से चेक कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। Thank you so much for watching, keep supporting us, please subscribe to our channel.